Students, how are you? I hope you all are fine at home. Yes, in maths book open your page number 37. Your chapter is ordinal numbers. Ordinal numbers क्या करते हैं? हमें किसी भी पर्सन या किसी भी चीज़ की पोजीशन के बारे में बताते हैं। लाइक like, आपने अपना रिजल्ट कभी देखा होगा, कोई स्टूडेंट है फर्स्ट आया है, कोई सेकंड आया है, तो ऐसे ही हमें फर्स्ट यानी कि वो क्लास में पहले नंबर पे आया है, तो ऐसे ही अगर सेकंड है तो दूसरे नंबर पे आया, थर्ड है तो तीसरे नंबर पे आया। तो अब हम यहाँ पे है ordinal number tells us about order and position. क्या बताते हैं? ऑर्डर और पोजीशन के बारे में। अब आपको यहाँ पर इस पिक्चर में एनिमल्स, बर्ड्स सब नजर आ रहे हैं। तो ये देखो, ये फर्स्ट एनिमल किस प्लेस है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? First, second, third, fourth, fifth. बहुत ईजी है इसकी स्पेलिंग्स लर्न करना। लिटिल बिट टर्म्स है जिनकी स्पेलिंग्स में थोड़ा सा चेंज है, अदरवाइज सब में हमने क्या लगाना है? टी एच। क्या लगाना है? T H. Order of the months of the year. पहले हम मंथ्स के बारे में बात करते हैं। जनवरी, जनवरी कौन सा मंथ है? फर्स्ट मंथ है। February second, March third, April fourth, May fifth, June six, July seventh, August eight, September ninth, October tenth, November eleventh and December twelfth. अब इसमें हम स्पेलिंग्स चेक करते हैं। First one, O N E one, number names आप सबको आते हैं, तो वन की प्लेस पे क्या आएगा? First, F I R S T first. Two को क्या बोलते हैं? टी डब्ल्यू टू। इसमें क्या आ जाएगा ऑर्डर नंबर्स में? Second, S C C O N D second. और थ्री बोलते हैं, थर्ड क्या आ जाएगा इसमें? Third, T H I R D third. और इसमें हम क्या लिखते हैं? फोर, फोर के साथ टी एच। फाइव, फाइव की जगह पे क्या आ जाएगा? Fifth, F I F T H. First में चेंज, सेकंड में चेंज, थर्ड में चेंज, फिफ्थ में चेंज, बाकी सब में ऑलमोस्ट टी एच आना है। सिक्स का सिक्स, सिक्स का सिक्स, सेवन का सेवेंथ, एट का एट, नाइन। अब नाइन में N I N E nine आता है, लेकिन इसमें ऑर्डर नंबर में क्या चेंज होता है? N I N T H, T H लग जाता है। टेन टी एच, इलेवन में भी वही सेम टी एच। और कौन सा नंबर चेंज आता है? Twelfth, T W E L V E twelve होता है, और इसमें हमारा चेंज क्या आएगा? T W E L F T H. तो स्पेलिंग्स कौन कौन सी चेंज होएगी? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फिफ्थ की, और then ninth की, then twelfth की। बाकी सारी स्पेलिंग एज it is रहती हैं, और उसमें हमारा क्या चेंज आता है? नंबर नेम्स में टी एच लग जाता है ऑर्डिनल नंबर्स के साथ, ऑर्डिनल नंबर्स में नंबर नेम्स के साथ। ऐसे ही order of the days of the week, days of week के ऑर्डर्स कैसे हैं? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Sunday first, Monday second, Tuesday third, Wednesday fourth, Thursday fifth, Friday six, Saturday seventh. Now come to next box, order of numbers in counting. अब काउंटिंग में कैसे आते हैं? वही first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eight, nine, tenth, eleven, twelfth, किस तरीके से हमने लिखना है। स्पेलिंग्स आपने लर्न करनी है। You have to learn this spelling with the help of your parents. Thank you. Now come to next page, page number 38।
Write the positions of the cars in the race. अब हमने पोजीशंस लिखनी है, आपको लास्ट में हमें दे रखा है फिफ्थ। फर्स्ट अल्फाबेटिकल अकॉर्डिंग है ए बी सी डी, तो फर्स्ट कार फर्स्ट नंबर पे, बी कार सेकंड नंबर पे, सी कार थर्ड नंबर पे और डी कार फोर्थ नंबर पे। Yes, now write the order of the number in the counting. अभी आपने लास्ट पेज, इससे पहले जो प्रीवियस पेज पे आपने रीड किया था order of number in the counting one to twelfth number तक था, एज it is आपने वहाँ से रीड करके लर्न करके इसमें फिल करना है। नेक्स्ट है fill in. In the week Monday is a dash day. Monday कौन सा डे है वीक के ऑर्डर के अकॉर्डिंग? अभी हमने रीड किया था तो उसमें संडे हमारा फर्स्ट था, तो मंडे क्या होगा? सेकंड। वेडनेसडे कौन सा हो जाएगा? Fourth, Sunday first. And dash is a six day. अभी तक हम बता रहे थे कि कौन सा डे कौन से, अ, नंबर पे आ रहा है, लेकिन हम बता रहे हैं कि सिक्स नंबर पे कौन सा डे आता है, that it means Friday. In the year January, January कौन सा मंथ है? फर्स्ट। मार्च कौन सा मंथ है? थर्ड। अप्रैल कौन सा मंथ है? फोर्थ। अभी हमने सिर्फ मंथ ऑफ द ईयर बताए थे कौन सा नंबर पे आता है, अब हमने बताना है कि कौन सा मंथ नाइन्थ नम-, नाइन्थ, अ, मंथ आता है, सितंबर। अब in lion, L I O N lion, the third letter is third, first second third, third number पे क्या है? O. And the fourth letter is, fourth number पे क्या है? N. In number, N U M B R number, the letter E comes. E कौन से प्लेस पे है? One, first, second, third, fourth, fifth, fifth place पे है। And the, uh, letter R comes, R कौन से प्लेस पे है? सिक्स्थ प्लेस पे। Write the order of the letter of the alphabet. अब ए टू, उन्होंने कहा अल्फाबेट्स में ऑर्डर बताने हैं ए टू जेड में। ए कौन से नंबर पे है? First, D, A B C D, fourth number पे आ रहा है तो fourth, B second, C third and G seventh, H eighth, J tenth and I ninth. आपको ये क्लियर हो जाएगा जब आपको, अ, काउंटिंग प्रॉपर आती हो, अल्फ़ाबेटिकल, अ, ए टू जेड पूरा आता हो, मंथ ऑफ द ईयर पूरे आते हो, वीक्स, डेज ऑफ वीक्स आते होंगे, तो आपको ये इजीली क्लियर हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, पहले डेज ऑफ वीक्स लर्न करने हैं, अ, then, अ, ये मंथ नेम ना लर्न करने हैं और काउंटिंग, तो और विद स्पेलिंग्स, इससे आपको सारा क्लियर हो जाएगा। Thank you, have a nice day.